नमस्कार, हिंदी लणी चैनल पर आपका स्वागत है, आजाशिमा महाजन आपकी अध्यापी का फुल्मक्स पब्लिकेशन की बुक है, अमोली हिंदी पार्ट माला, क्लास 7 के स्टुडेंस के लिए चेप्टर नमबर 8 लेकर प्रस्तुत हुई है, पार्ट का नाम है कला का पर तो आपके सातों के सातों चेप्टर ओपन हो जाएंगे, आज आठ्मा चेप्टर अप्लोट होने जा रहा है कला का पर्चम, जाने की कला का जंडा, ओके बेटा, वीडियो देखने के बात उसे लाइक ज़रूर किया कीजिए, आप लोग लाइक का बटन दबाने में कंजू उसी क्यूं करते हैं, मुझे समझ में नहीं आता, लेकिन जितने भी बच्चे इस पार्ट को देखते हैं, सबसे पहले लाइक का बटन दबाय दिया कीजिए, कला का पर्चम पार्वेश से शुरू करूंगी, इस पार्ट में कला बताया गया है, बहु आयामी होती है, जाने सीमा का बंदन, जाने कि ये कला कार को अगर अपनी कला दिखानी है, तो उसके लिए कोई भी उम्र का बहां पर बाउंडेशन नहीं है, कि उमर बतानी है, 80 साल का तो ये बंदा अपनी कला नहीं दिखा सकता, आठ साल का बच्चा, ठीक है, ये पार्ट ऐसे ही एक निश्यल कला का साक्षतकार है, साक्षतकार क्या होता है, इंटर्व्यू, ओकी, तो सैदर हैदर रजा, नव भारत टाइम्स आपने सुना ही होगा, निउस पेपर के बारे में, में भी, नव भारत टाइम्स क्या, तो नव भारत टाइम्स जी ने ये जो पार्ट है, एक वारतलाप के प्रस्तूत किया है जिसमें एक प्रश्ण पूछ रहा है रजासाहब से और हेडर साहब उसका जवाब दे रहे हैं और कौन है यह सैद सैयद हैदर रजा सहाथ तो यह भारत के महान कलाकारों में से एक है इस पार्ट के माद्यम से बच्चों मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि भारत के एक बड़े कलाकार सैयद हैदर रजा के बारे में आपको पता होना चाहिए और उनकी कला के बारे में भी आपको जानकारी होनी ही चाहिए इस पार्ट में पंच तत्व शब्द आप पढ़ेंगे, पंच तत्व क्या होता है, तो हम सब का शरीर पंच तत्व से बना हुआ है, अकाश, वायू, अगनी, जल और प्रित्वी, तो जो मनुश्य का शरीर है इनी पंच तत्व से बना है, इसे ही पंच तत्व कहा जाता है, ये सारे ततो श्रीर के साथ चक्रों में बटे हुई हैं। तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाओंगी क्योंकि क्लास सेवन के स्टूडेंट्स है, छोटे बच्चे हैं। पार्ट शुरू करती हूं फटाफट। सेद हैदर रजा, भारत के महान कलाकारों में से एक, जिनकी बनाई पेंटिंग पूरी दुनिया में सराही जाती है, जानकी प्रेस की जाती है, इनकी बनाई पेंटिंग की आज भी इनकी जितनी भी ड्रॉइंग्स है, जितनी भी पेंटिंग्स है, आज भी उसका सबूत हमार सामने है किसके रूप में इनकी कला कृतियों के रूप में कई पुरसकारों से समानित होकर और वर्षों की कला साधना के फलसब रूप सत्य को पैचान कर वो उसी में रम गए जाने कि इन्हें बहुत सारे पुरसकार मिले थे और इन्होंने बहुत साल कठी मेहनत भी की अपनी कला के लिए तो उसी में ये इतने लीन हो गए कि इन्हें पता ही नहीं चला जीवन का आदा हिस्सा कहां निकल गया रजा फाउंडेशन को मजबूती परदान करते हुए वे पंच तत्वा पर काम करना चाहते थे रजा फाउंडेशन एक फाउंडेशन है जब आप तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने एक ऐसी फाउंडेशन क्यों ओपन की थी और किन लोगों के लिए की थी वे पंच तत्वा पर जैसा कि मैंने आपको बताया क्या होता है उस पर काम करना चाहते थे क्योंकि इन तत्वों से ये संसार बना है यहां एक दैनिक समचार पत आपने कैसे बनाया हैदर साहब फ्रांस में 60-70 साल रहने के बावजूद अपने वतन को मैं बावजूद होता है कि यद्देपी फ्रांस में 60-70 साल रहने के बावजूद भी अपने वतन को इसके बाद भी अपने वतन को मैं एक पल के लिए भी नहीं भूला हर साल मैं क्या होना चाहिए जाने की वर्ड की कला को देखते हुए उन्होंने इंडियन कला को ये इंडियन कला को दिखाना चाहते थे कि कैसा होना चाहिए उसके लिए इन्होंने वर्ड कला जाने की विश्यो की कला का वर्ड आर्ट का ब्रहमन करने के लिए ये फ्रांस गए थे वैसे बसी गए थे वो वहाँ जाकर ये काम पुरा करने में समय लग गया इसके अलाबा वहाँ पर एक बहुत ही खुपसूरत लड़की मिल गई और वो थी चितरकार उससे मेरा विवा हो गया वे अपने परिवार की कलोती लड़की थी उसकी मा ने कहा बेटा मेरी एक ही पेटी है तुम यही रहो उनको दुख न पहुंचे इसलिए 15-16 साल वहाँ ज्यादा रुखना पड़ा दुरबा गिवश जाने की बहुत बुरी बात है कि उनका देहांत 2002 में हो गया किसका उनकी वाइफ का मेरी कोई संतान भी नहीं थी मैंने सोचा कि अब अपने देश लोटना चा मेरा लोटना बहुत क्रियेटिव रहा बहुत फायदे मन भी रहा हाला कि मेरी ये उम्र और बदली हुई स्थितियां कभी-कभी मुश्किल भी खड़ी करती हैं फिर भी मैं यहां आकर बहुत खुश हूँ कई बार हालात बदल जाते हैं तो मेरे को मुश्किल आती है कोई म मकसद क्या है जाने कि आपका क्या उधिश्य है हैदर साब ने का चितरकार M.F. हुसाइन तायम महता और सूजा ने जो काम किया है वे बहतरीन है बहतरीन मतलब बहुत अच्छा है काभीले तारीफ है और भी बहुत से चितरकार हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं उनमें से कुछ चितरकार ये जानते हैं कि उन्हें किस दिशा में जाना चाहिए तो बाचित करने के लिए समय बहुत कम मिलता है एक दिन मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसी संस्था बनाई जाए जो संस्था मैंने पीछे आप से बात की थी उसी के बारे में बात हो रही है यहां कला की सभी विधाओं के लोग जाने कि अपनी आर्ड दिखाने के लिए हर तरह के लोग एक साथ मिलकर संस्कृति के बारे में सोचे उसी दर्मियान जाने कि उसी बीच यह आईडिया आया और रजा फाउंडेशन बना तो रजा फाउंडेशन सापित करने का उदिशे यही था हाला कि मैं अपना नाम नहीं देना चाहता था लेकिन सभी ने कहा कि आप ए जाते हैं संग्रहाले क्या होता है संग्रहाले यहां पर चीजों का परदर्शनी दिखाई जाती है यह नहीं हैं नहीं बना रहा हूं संस्कृति को लेकर जागे हुए है नृत्य संगीत लेखन कविता और चितरकारी संगीत अलग है लेखन अलग है कविता और चितरकारी में बहुत काम हो सकता है जानिकी हैदर साब बता रहे हैं कि नृत्य में भी अगर इंडिया में देखा जाए तो बहुत काम हो सकता है संगीत में भी राइटिंग में भी पोईटरी में भी और रही बात चितरकारी की वहां तो है ही है मेरी इच्छा है कि इस दिशा में कला की सभी विदाओं से जुड़े हुई युवाओं को सही रास्ता दिखाया जाए उनका मारक दर्शन किया जाए ताकि अपनी क्रियेटिविटी को एक अच्छी दिशा में मोड़ दे सकें प्रश्न करता का अगला प्रश्न था भारतिये कलाकारों में आप किने पसंद करते हैं हैदर साब ने का कई चितरकार है जिने मैं खूब पसंद करता हूँ वे सभी हमारी पीडी के चितरकार है जैसे तैयम महता, अमरिता शेरगिल, गाय तोंडे, राम कुमार, अकबर पदमसी और तृष्न खना को युवा चितरकार भी है जिनको मैं पसंद करता हूँ जैसे संजी बोसकुटे, सुजाता बजाच, प्रश्न करता ने पूछा, नई पेंटिंग्स में सेकिन विश्यों पर काम करना चाते हैं हैदर सामने का मैं पंच तत्व पर काम करना चाता हूँ, बच्पन से ही शिक्षकों ने, जो मार्ग मुझे दिखाया है, जो रास्ता मेरे गुरूओं ने मुझे दिखाया है, उसी पर 60-70 साल से काम कर रहा हूँ, अब भी उसी पर काम करना चाता हूँ, क्योंकि पंच तत् की चित्रकार चित्रकार जो होता है उसकी आत्मा पर्मात्मा से जुड़ी रहती है और एक लेखकी भी जुड़ी रहती है प्रेशन करता भारत में कला कला कार की स्थिती और भारतिय कला के भविश्या पर आप क्या कहेंगे हैदर साहब इन दिनों महत्वपून और सामानिय दोनों तरह का काम कला में हो रहा है यहां अच्छा काम होता है वाहां मुझे बहुत खुशी होते है जहां बेकार काम होता है ठीक नहीं लगता अपनी समझ से हर किसी को यह डिसाइट करना चाहिए कि चितरकार अपना काम ठीक से कर रहे हैं यह नहीं आदुनिक भारतिय कला का बविश्य बहुत उजवल है उजला है मुझे पूरा ही अकीन है कि देश में ही नहीं बलकि दुनिया भर में आदुनिक भारतिय कला का पर्चम फहराएगा जाने की जंडा फहराएगा बेटा जी आपको यह पार्ट आई होप समझ में आ गया होगा उज़व मेरे चैनलर्क पर स्वरराचित कभीताएं हैं अगर आपके स्कूल कभी स्वररराचित कभीता का कोई बी प्रोग्राम होता है कोई भी आयोजन होता है तो आप स्वारचित कविताओं के विशे भी बता सकते हैं मैं वो अप्लोड कर दूँगी और मेरे चैनल पर अभी-अभी हाली में जाने कि आज ही के दिन कल के दिन मैंने असेंबली की स्क्रिप्ट कारगिल विजय दिवस जो 26 जुलाई को आने वाला है उस पर अपलोड की है हिंदी में स्क्रिप्ट जो पूरे यूट्यूब चैनल पर नहीं थी तो अगर आपको पसंद आए और अगर आप देख रहे हैं उसको तो प्लीस लाइक जरूर कीजएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा चलिए अभियासकारे करते हैं भारती कल न का क्या भविषया बढ़ा ही उजवल है उसके बाद इन प्रश्णों के उत्तर लिखनी हैं क्योंकि स्पेस कम थी इसलिए मैंने इन प्रश्णों के उत्तर आपको अगले पेच पर प्रवाइट कर दिये हैं सेद हैदर रजा को 12 लोटने में इतना समय क्यों लग गया संशेप में लिखिये रजा फाउंडेशन का मूल उदेश्य क्या है स्यद रजा पंचतत्व पर ही क्यों काम करना चाते थे क्योंकि उनके टीचर्स ने बचपन से ही उनको यही रास्ता दिखाया था रजा जी की दृष्टी में बिंदू क्या है आपको बताया है बिंदू आत्मा है और बिंदू को गहरी अकर्शक रंगों में क्यू रखा जाता है ताकि आत्मा से मिल सके पाठाश पढ़कर प्रश्णों के उत्तर लिखने हैं हैदर साब को किन चत्रकारों का काम पसंद है सभी प्रश्णों के उत्तर दे दिये गए हैं आपको तो बेटा जी फूर्थ खोशन में रजा फाउंडेशन बनाने के पीछे क्या सोचती जो भी सोचती उसका एरो उपर बना दिया गया क्योंकि लाइन पाठाश में लिखी गई थी रजा फाउंडेशन हम क्यों रखा गया तो ये भी आपको आँसर प्रवाइड कर दिया गया है उसके बाद आगे बढ़ते हैं सही उत्तापट टिक कचिन्या लगाना है सहीद हैदर रजा के साड़ सतर साल तक फ्रांस में रहने का कारण क्या था ये सारे कारण थे सहीद हैदर रजा का बहुत वश्वा भार लोटने का कारण क्या था ये सारे कारण थे रज़ा फाउंडेशन बनाने के पीछे मकसद क्या अता कला कि सबी विदाओं के लोग संस्कृति के बारे में सोचे बात भाशा की तो पहला कोशन पदों के लिंक पहचान का वच्चम परिवर्तन करना है अगर लिंक वच्चन कारा की वीडियो मेरे चैनल पर देखनी है उसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको देदूंगी और वचन है कलाएं ये इस तरी लिंग कैसे है ये जाने के लिए आपको वीडियो में लिंग वचन का रखी वीडियो मेरे चैनल पर देखनी पड़ेगी जहां मैंने डिटेल में बता रखा है लिंग को कैसे पैचानते हैं वचन को कैसे पैचानते हैं मेरी कोई संतान भी नही हैं वो आपको सामने प्रवाइट कर दिये गए हैं कोशन नमर थर्ड में दिये गए शब्द विविद भाषाओं से हिंदी में सविकरत हैं सुविकार कर लिए गए हैं इनके अर्थ लिखिए तो फाइदे मंद का अर्थ होता लाब दाइक बैतरीन बहुत अच्छा कंफ्यूजन दुविदा इसी पकास्ता भी प्रशन जितने भी शब्द हैं विविद भाषाओं से हिंदी में सुविकारे गए हैं उनके अर्थ सामने लिख दिये गए हैं कोशन नमर फोर में अगर विशेशन की वीडियो मेरे चैनल पर देखनी हैं उनके बेदों को पैचान पैचान जाता है लिंक वीडियो के डिया गए विशेशन की वीडियो ज़रूर देखिएगा मिलान करके वाक्य बनाईए उनमें से कुछ चितरकार यह जानते हैं कि उन्हें किस दिशा में जाना चाहिए कुछ चितरकार कनफ्यूजर में एदुविदा में है क्या कि क्या कर आएगा तो चलिए आगे वक्षिट की तरह बढ़ते हैं यहां पर आपका पार्ट अभ्यासकारे के साथ खतम होता है कारे पत्रिका का पहला कोशन आपके सामने आ गया है कि समचार पत्र के समवदाता नहीं सेद हैदर रजा का साक्षत का लिया था तो ना भारत शुरू में बता दिया गया था आपको हैदर साब की पत्नी का वेफसाई क्या था तो आपको पता है वो भी चितरकार थी हैदर साहा भारत कब लोट के आये थे बिटा दिल्ली में जब उस समय की कलाओं का संद्रहालियर रजा फाउंडिशन बनवा रहे थे दिल्ली में समकालिं कलाओं का संग्रालिय कोन बनवा रहा था तो सेद हैदर रजा बना रहे थे मैंने उल्टा कोशन पड़ दिया हैदर साब का भारा लोट आये थे बच्चो 60-70 साल रहे वो 2010 में लोटे थे और 2010 में लोटने के बाद फ्रांस में वो कितने सार रहे अगला कोशन है 60-70 साल उसके बाद द क्लास 5 से लेकर क्लास 10 तक हिंदी संस्कित पूरी मेरे चैनल पर अप्लोडीड है किसी को कोई भी टॉपिक देखना हो और अगर आपके स्कूल में कोई और बुक लगी है इन बुक्स के अलाबा तो कृपया बता दीजिए का कमेंट बॉक्स में मैंने सोचा कि अब भारत ल इसी बरकार से भारत में सांस्कृशी जागरिती है सरल वक्य है यह अगले दो प्रशन भी इसी अधार पर सौल्व कर दिये विलोम शब्द बताना है सकृए का निश्क्रिये रचनातमक का विद्वानसातमक उके पसंद का ना पसंद और उसके बाद अगला है आपका अकर् में हैं सक्रियता जानी की सक्रिये मूल शब्ड अलग हो गया ता प्रत्य अलग हो गया सम्मानित में सम बत्य लियु उस पर भारत SHP गया मूल शब्ड और Z कला आपका हो गया मूली शब्द और कार हो गया आपका प्रत्य ओके स्थापित अगला तोड़के अगर जोड़ेंगे तो समझ में आ जाएगा थर्ड कोशन में प्रयाइबाची शब्द लिखने थे फोर्थ में विशेशन बनाने है संस्कृतिक जैसे संस्कृतिक चलिए करती का बन के उत्तर आपके सामनी है कोई भी प्रश्न का उत्तर समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना कारे पत्री का 2 के उत्तर आपको अगले पेश पर मिल जाएंगे तो कुल मिला कर अगर देखा जाए तो चैप्टर 8 हो गया है कंप्लीट मेरे चैनल पर त मन लगाकर पढ़िए वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जितनी भी वीडियो मैंने इस वीडियो में बताई है न कि इनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया तो डिस्क्रिप्शन ओपन करके भी देखिएगा ओके ताकि समझ में आए विशेशन को कैस से पहचानते हैं प्रत्य किस तरह पहचाने जाते हैं गुडबाई everyone all the very best for your exam